दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं दुनिया की पांच सबसे सुरक्षित कारों के बारे में जो घातक से घातक हमले को जहलने में सक्षम है। इस कार को अमेरिका के राष्टपती के लिए बनाए गया है। फिलहाल इस गाड़ी में डुनाल्ड ट्रम्प ट्रेवल करते हैं। इस गाड़ी के नीचे अगर बम भी फट जाए तो इस गाड़ी को खरोंच तक नहीं आएगी। ये गाड़ी हर तरह के हमले को आसानी से जहल सकती है। इस कार को दुनिया में दबीस्ट के नाम से भी जाना जाता है। ये 8 टन की वजनी कार नुकलियर हमले को भी जहल सकती है। इसके अलावा इस कार में ऑक्सिजन की सप्लाई भी दी जाती है। और ये गाड़ी हर तरह के केमिकल अटैक को भी जहलने में सक्षम जिसमें night vision camera, GPS tracking के साथ ही satellite communication system लगा हुआ है और इस कार का fuel tank भी special form से covered है जिसके वज़े से blast नहीं हो सकता और the beast कार के tire भी पंचर नहीं होते इस कार के शीशे 5 इंच मोटे हैं जो हर तरह की bullet को जहल सकते हैं BMW 760 Li इंडिया में शायद बहुत कम लोग होंगे जो मुकेश अंबानी को नहीं जानते होंगे मुकेश अंबानी की गिनती पुरी दुनिया भर में सबसे अमीर लोगों में से होती है और मुकेश अमबानी जिन कारों में चलते हैं उनकी गिनते भी महंगी गाड़ियों में होती है अमबानी जी की BMW 760 LE कार भारत की सबसे महंगी कारों में से एक है और दोस्तों हमारे देश के प्रधानमंत्री भी इसी कार में चलते हैं अमबानी जी की इसी गाड़ी की खिडिकी में लगा हुआ बुलेट प्रूफ काँच देड़ सो किलोग्राम का है और इस गाड़ी में डबल लेयर बुलेट प्रूफ टायर लगे हुआ है जो की 305 किलोमेटर की रफतार में चलने में सक्षम है और 3.7 सेकंड में ये गाड़ी 100 किलोमेटर की रफतार से दोड सकती है ये गाड़ी बलास्ट को भी आसानी से जेल लेती है इसके साथ कार को लेंड माइन्स के लिए भी टेस्ट किया जा चुका है और इस कार के पेट्रोल टैंक में कभी भी आग नहीं लग सकती क्योंकि इस गाड़ी में पेट्रोल टैंक को सर्व सिलिंग करलर से बनाया गया है और इमर्जंसी के दौरान इस गाड़ी में लगे आक्सिजन का इस्तवाल बहुत आसानी से किया जा सकता है इतनी ज्यादा सुरक्षित होने की वज़े से इस कार की कीमत 8.3 करोड रुपे है 8.5 कॉमबैक्ट T98 इस कार की सवारी करने के बाद हर कोई इसे अपना बनाना चाहता है क्योंकि एक कार सुरक्षित होने के साथ ही पूरे तरीके से लगजिरी कार भी है इस कार के इंटीरियर्स वेल मचली के चमड़ी से तयार किये गए इस कार पर हमलावर कितनी भी फाइरिंग कर ले इस कार में बैठे व्यक्ति को कुछ नहीं होगा बुलेट प्रूफ होने के साथ ही कार लेंड माइन्स और छोटे धमाकों को जेल सकती है कार के अंदर एक एडवांस मल्टी मीडिया, सिस्टम, सैटलाइड नैविगेशन और यात्रियों के लिए एक फ्रिज भी दिया गया है इसके साथ साथ आप कार का टेंपरेचर भी सैट कर सकते हैं और इस कार के रफतार की बात करें तो 180 किलोमेटर पर आर के रफतार से ये दोड़ सकती है Audi A8 L Security Audi कार अपनी Luxury और Sports आर के लिए जाने जाती है लेकिन Audi कंपनी की सबसे सुरक्षित कार है Audi A8 L Security ये सुरक्षित होने के साथ साथ एक Luxury कार भी है इस कार के ओपर दुनिया के सबसे सुरक्षित माने जाने वाले B7 की परत चड़ी हुई है केमिकल हमले के साथ इस कार पर AK-47 की गोलियों को भी असर नहीं पड़ेगा आउडी कमपनी का दावा है कि इस कार पर चाहे कितनी भी चलाई जाए अंदर बैठी सवारी को कुछ नहीं होगा इस कार का दर्वाजा 160 किलोग्राम का है जिसे खोलने के लिए अच्छे खासे हिम्मत चाहिए और ये कार M60 के टेगरी के हत्यारों को मशीन गन से होगी फाइरिंग और बम धमाकों को भी जेल सकती है बात करें इसके फीचर की तो कार का टायर पंचर होने के बाद भी 80 किलोमेटर पर आर की स्पीड से चल सकता है और किसी वज़े से इस कार में आग लग जाए तो ये कार उस आग को बुझाने में भी सक्षम है इस गाड़ी को अपना बनाने के लिए 9 करोड 15 लाग खर्च करने पड़ेंगे आपने एक कार तो देखी होगी अगर आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूँ इस कार में हमारे देश के प्रेजिडेंट चलते हैं इस कार को लंदन की क्वीन एलिजाबेट भी इस्तिमाल कर चुकी है इस कार की सुरिक्षा की बात करें तो मशीन गन शॉट गन के हमलों को ये जहिल सकती है कार के अंदर हर तरह की हाई लेवल टेक्नोलोजी फंक्शन दिये गए है और कार में फ्रिज, क्लाइमेट, कंट्रोल और प्रेजिडेंट के लिए डिरेक्ट सेटलेड का फीचर भी दिया गया है अगर किसी कारण से इस कार में आग लग जाए तो ये कार आटमेटिक कार को बुझाने में सक्षम है और सिर्फ एक बटन दबाने से इस कार की हर एक खिड की ट्रांस्पेरेंट हो जाती है ये कार खतरे की स्तिथी में 6.7 सेकंड में 100 किलोमेटर पर आर की रिफ्तार से दोड़ सकती है कार का वजन जादा होने के कारण इसमें V12 टर्बो हिंजन लगा हुआ है इस कार का कुल वजन 5000 किलोग्राम है इस कार की कीमत की बात करें तो 11 करोड रुपे की है दोस्तों आपको इन में से सबसे अच्छी कार कौन सी लगी अपनी पसंद की कार का नाम कॉमेंट मॉक्स में ज़रूर बता देना झाल